Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की वीडियो में हम Chinese drama professional single के एपिसोड सेवन का Story Explanation करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले let's watch this short intro. Qin Shen Yuan Qian को अपनी तरफ खींचता है और उसकी तरफ देखने को कहता है। लिंगवी और सोंगसी ये सब देखकर वहाँ से चले जाते हैं। शो ख़त्म हो जाता है तो सब तालियां बजाने लगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ये सब शो का ही हिस्सा था। युआन चियान चिन शैन को उसकी हेल्प करने के लिए thanks कहती है। चीन एन युआन चियान से कहता है कि अगर वो चिन शैन को अनड्रेस्ड देखना चाहती है तो वो उसे बता दे, वो उसकी पिक्चर क्लिक करके उसे सेंड कर देगा। इसके लिए उसे चिन शैन के कपड़े फाड़ने की ज़रूरत नहीं थी। ईमिंग भी मजाक करने लगता है कि उसे नहीं पता था कि युआन चियान ऐसी लड़की है। तो युआन चियान हाथ हिलाकर मना करने लगती है। तभी उसके हाथ में जो बो होता है उससे चिनशैन की ड्रेस उठने लग जाती है। चिनशैन कहता है कि उसे लगता है कि युआन चियान अनड्रेस्ड अपोलो को देखने में काफ़ी इंटरेस्टेड है, तो वो जब तक पूरी तरह से ड्रेस नहीं हो जाता युआन चियान उससे तीन मीटर तक दूर ही रहे। युआन चियान ये सुनकर चली जाती है। चिनशैन से ईमिंग पूछता है कि उसे युआन चियान को हक करके कैसा लगा, तो चिनशैन उसे घूरने लगता है। चीनैन कहता है कि अच्छा हुआ कि वो सेंट्रल पोजीशन पर नहीं था, अगर युआन चियान ने उसे हक किया होता तो चिनशैन उसे मार ही डालता। युआन चियान वहां आ जाती है और पूछती है कि क्या वो लोग ड्रेस्ड हो गए, तो चीनैन कहता है कि अगर वो चाहे तो वो लोग चिनशैन को फिर से अपोलो की तरह बना देंगे। चिनशैन उसकी गर्दन पकड़ लेता है। जियानिंग कहती है कि डीन जब उनकी तारीफ कर रहे थे तो उसे बहुत खुशी हो रही थी। जियानिंग चिनशैन के बैग को देखकर कहती है कि युआन चियान और चिनशैन का बैग सेम ही है। सब लोग चले जाते हैं। युआन चियान को उसके बैग में ट्रांसफ़र फॉर्म नहीं मिलता है तो वो समझ जाती है कि गलती से उसने किसी और के बैग में डाल दिया होगा, तो वो दौड़कर क्लास में जाने लगती है। वहाँ पर she Cheng Cheng को कह रहा होता है कि उसने उसे अपना रूममेट बनाया, हमेशा उसकी हेल्प की और वो बिना बताए ट्रांसफ़र कर रहा था। तो चेंग रैंग कहता है कि उसे स्कल्पचर में रीअसाइन किया गया था, उसे स्कल्पचर बनाना पसंद नहीं है। She Cheng कहता है कि उसे पता है कि वो इसलिए ट्रांसफ़र करवाना चाहता है क्योंकि स्कल्पचर डिपार्टमेंट बंद होने वाला है। तो चीनैन आकर she Cheng को कहने लगता है कि ट्रांसफ़र करना उसकी अपनी चॉइस है और हक भी उसी का है, तो वो दोनों झगड़ा ना करें। युआन चियान अपना ट्रांसफ़र फॉर्म ढूंढने लगती है। जब उसे नहीं मिलता है तो वो समझ जाती है कि शायद उसने चिनशैन के बैग में डाल दिया होगा क्योंकि दोनों के बैग सेम है। तभी चिनशैन आकर उससे पूछता है कि वो क्या ढूंढ रही है, तो युआन चियान बहाना बना देती है। चिनशैन चीनैन के बुलाने पर उसके साथ चला जाता है।
रात में Yuan Qian सपना देखने लगती है कि क्लास में सब उसे और चेंगरैंग को ट्रेटर बुला रहे हैं। Yuan Qian ये सपना देखकर डर जाती है। Yuan Qian चिनशैन के बैग को देख रही होती है तो चिनशैन उससे पूछता है कि वो उसे घूर क्यों रही है, तो वो कहती है कि वो बहुत हैंडसम लग रहा है। ये सुनकर सब चौंक जाते हैं। Yuan Qian चिनशैन के बैग के पास होती है तो चिनशैन पूछता है कि वो उसके बैग को इतने गौर से क्यों देख रही है, तो वो कहने लगती है कि उसका बैग उसे काफ़ी पसंद आया है और वो ऐसा ही बैग अपने कज़न को गिफ्ट करना चाहती है, इसीलिए वो देख रही है। तो चिनशैन उसे उस बैग की लिंक सेंड कर देता है और अपना बैग मांगता है। तो Yuan Qian जानबूझकर ईमिंग से टकरा जाती है, जिससे ईमिंग और उसके बैग दोनों पे ईमिंग का ड्रिंक गिर जाता है। Yuan Qian कहने लगती है कि वो बैग और उसकी शर्ट दोनों साफ कर दी कि तो वो लोग दे दें, पर ईमिंग कहने लगता है कि वो खुद ही साफ कर लेगा। ये कहकर वो चिनशैन और उसके बैग के साथ चला जाता है। जियानिंग Yuan Qian से कहती है कि ईमिंग ने उसे बताया है कि Yuan Qian आज दिन भर चिनशैन को ही देखे जा रही थी। तो Yuan Qian कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। शिनशिन आकर सबको बताती है कि उनके शो को सबसे ज़्यादा पॉपुलर वोट मिले हैं और चिनशैन और Yuan Qian का हग सीन भी काफ़ी वायरल हो गया है। Yuan Qian गलती से वो फोटो क्लास के ग्रुप में भेज देती है। तो ईमिंग ये चिनशैन को दिखाकर कहता है कि Yuan Qian ने इस तरह से अपना प्यार कन्फेस कर दिया है। चिनशैन वीडियो के कमेंट्स पढ़कर स्माइल करने लगता है। क्लास में Yuan Qian से गलती से चिनशैन के शूज़ पर मिट्टी लग जाती है तो वो सॉरी कहकर साफ करने लगती है। चिनशैन उसे उसके सीट पर जाकर बैठने को कहता है क्योंकि सब लोग उसे ही देखे जा रहे थे। कहने लगती है कि चिनशैन और उसके बीच में कोई भी रिलेशनशिप नहीं है तो वो लोग उसे घूरे ना। जियानिंग Yuan Qian को कहती है कि वो लोग शो के हिट होने के लिए पार्टी करने वाले हैं तो वो जाकर फार्म को चेक कर ले पार्टी के लिए। Yuan Qian जब बस स्टॉप पे जाती है तो उसे पता चलता है कि उसके साथ चिनशैन भी जाने वाला है। दोनों बस में बैठ जाते हैं। Yuan Qian चिनशैन के बैग को देखकर पूछती है कि क्या उसने अपना बैग साफ कर लिया, तो चिनशैन कहता है कि वो आजकल उसके बैग में कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्टेड हो रही है, तो वो कुछ नहीं कहती है। चिनशैन Yuan Qian के कानों में ईयरफोन्स लगा देता है और दोनों स्माइल करके म्यूज़िक सुनने लगते हैं। फार्म पहुंचकर Yuan Qian चिनशैन से पूछती है कि क्या उसे बाथरूम यूज़ करना है, तो वो पूछता है कि वो इतना अजीब क्यों बिहेव कर रही है। Yuan Qian फिर से लेटर नहीं ले पाती है। घर जाकर चिनशैन अपना बैग चेक करता है तो उसे उसमें Yuan Qian का ट्रांसफ़र फॉर्म मिलता है, तो वो समझ जाता है कि Yuan Qian इसीलिए उसके बैग के चारों तरफ घूम रही थी। वहाँ पे चीनन आ जाता है तो चिनशैन लेटर को छुपा देता है। चीनन कहता है कि उसे लगता है कि Yuan Qian उसे लाइक करने लगी है, तभी वो उसके आसपास घूमती रहती है।
तो चिनशैन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। चिनशैन को पता होता है कि वो लेटर की वजह से उसके बैग के आसपास घूम रही है। चिनशैन हर जगह अपना बैग साथ लेके जाने लगता है ताकि कोई और वो लेटर ना देख ले। सब पार्टी के लिए जाने लगते हैं तो कोंग यांग सोंग सी को भी बुला लेती है क्योंकि उसने उनकी हेल्प की थी। सब फार्म पे आ जाते हैं तो यूएन चियन चिनशैन के बैग में लेटर ढूंढ रही होती है, तभी चिनशैन वहाँ आ जाता है। तो यूएन चियन बहाना बनाकर चली जाती है। चिनशैन फ़िश को काटने की कोशिश कर रहा होता है पर उससे कट नहीं रहा होता है तो यूएन चियन आकर फ़िश को काटने लगती है। ईमिंग आकर चिनशैन को कहता है कि वो यूएन चियन को कुछ ज़्यादा ही प्यार से देख रहा है। तभी सोंग सी यूएन चियन को फ़िश काटता देख उसकी हेल्प करने आ जाता है। यूएन चियन गिरने वाली होती है तो चिन शैन उसे बचा लेता है। सोंग सी कहता है कि उसे फ़िश नहीं काटना चाहिए था। शी चैंग चेंगरैंग से उस दिन के लिए माफ़ी माँगता है। चेंगरैंग कहता है कि उसके पेरेंट्स चाहते हैं कि वो डिपार्टमेंट चेंज करे, वो चेंज नहीं करना चाहता है। चेंगरैंग कहता है कि अब वो डिपार्टमेंट चेंज नहीं करेगा तो सब सेलिब्रेट करने लगते हैं। यूएन चियन अपने बारे में सोचकर उदास हो रही होती है। चीन एन और ई मिंग चिनशैन को यूएन चियन के नाम से चिढ़ा रहे होते हैं। तो चिनशैन कहता है कि उन्हें डॉक्टर के पास जाकर अपना चेकअप करा लेना चाहिए। चिनशैन कहता है कि यूएन चियन उसे लाइक बिल्कुल भी नहीं करती है। यूएन चियन रात में सोचने लगती है कि कहीं चिनशैन को पता तो नहीं चल गया कि वो डिपार्टमेंट चेंज करने वाली है और इसीलिए वो उसे घूर रहा था। चीन एन शिनशिन को मैसेज करता है कि उसे लगता है कि चिन शैन और यूएन चियन एक दूसरे को लाइक करते हैं, पर यह बात वो रियलाइज़ नहीं कर पा रहे हैं। चीन एन कहता है कि क्यों ना वो दोनों मिलकर उसकी हेल्प करें तो शिनशिन मान जाती है। शिनशिन यूएन चियन को वीकेंड पर उसके और उसके फ्रेंड्स के साथ गेम खेलने चलने कहती है। यूएन चियन पहले तो मना कर देती है क्योंकि वो उसके फ्रेंड्स को नहीं जानती है, पर बाद में मान जाती है। चीन एन चिनशैन को उसके साथ गेम खेलने चलने कहता है, पर चिनशैन मना कर देता है और पूछता है कि वो बार बार इतना इंसिस्ट क्यों कर रहा है। तो चीन एन झूठ का कहने लगता है कि वो शिनशिन के साथ अकेले टाइम स्पेंड करना चाहता है, इसीलिए उसने शिनशिन और यूएन चियन को गेम के लिए इनवाइट किया है। तो चिनशैन आने के लिए मान जाता है। यूएन चियन को टीचर कॉल करके कहते हैं कि उसे फॉर्म जल्दी जमा करना होगा। सब गेम के लिए आ जाते हैं। यूएन चियन चिनशैन के बैग को देखकर खुश हो जाती है और सबके बैग्स लेकर रखने लगती है। चिनशिन प्लान बनाते हैं कि वो दोनों यूएन चियन और चिनशैन को साथ में छोड़ देंगे। यूएन चियन चिनशैन के बैग में लेटर ढूंढती है पर उसे नहीं मिलता है तो चिनशैन आकर उसे लेटर देकर चुपचाप चला जाता है। चारों गेम्स खेलने लगते हैं। गेम्स में उन्हें की ढूंढना होता है 90 मिनट्स में। तो शिनशिन कहती है कि वो चीनैन के साथ पेयरअप करेगी। चीनैन और शिनशिन की ढूँढने चले जाते हैं और यूएन चियन और चिनशैन को अकेले छोड़ देते हैं। चिनशैन की ढूँढने जाने लगता है तो यूएन चियन उसे रोक लेती है।
चिनशैन पूछता है कि क्या वो अब भी ट्रांसफ़र कर रही है, तो युआन चियान कहती है कि उसे ऑयल पेंटिंग से स्कल्पचर में रीअसाइन किया गया था, उसे ऑयल पेंटिंग बहुत पसंद है। युआन चियान कहती है कि ऐसा नहीं है कि स्कल्पचर डिपार्टमेंट ख़राब है, पर वो हमेशा से ही ऑयल पेंटिंग में अपना मेजर करना चाहती थी और उसे ऑयल पेंटिंग बहुत ज़्यादा पसंद है, इसीलिए वो डिपार्टमेंट चेंज करना चाहती है, ना कि इसलिए कि स्कल्पचर डिपार्टमेंट बंद होने वाला है। युआन चियान कहती है कि अगर वो उसे धोखेबाज समझता है तो वो सबको बता सकता है। चिनशैन कहता है कि उसे अपने पैशन को फॉलो करने का पूरा हक है, इसके लिए वो किसी को भी कुछ नहीं बताएगा। युआन चियान और चिनशैन की ढूंढने के लिए क्लू लेने लगते हैं। उन दोनों को कीज मिल जाती हैं। चिनशैन ज़मीन पर रखे बॉक्स से टकराकर युआन चियान के ऊपर गिर जाता है और यहीं पे यह एपिसोड ख़त्म हो जाता है। So friends, that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends, thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.